बरषहिं जलद, दूसरी इकाई, पहला चैप्टर, पोयम। प्रस्तुत पद्यांश gowamitulsidas रामचरितमानस महाकाव्य के किष्किंधा कांड से लिया गया है। यह पद्यांश चौपाई एवं दोहा छंद में है। यहाँ गोस्वामी जी ने वर्षा ऋतु में होने वाले परिवर्तनों का सुंदर वर्णन किया है। उन्होंने वर्षा के साथ ही साथ समाज की स्थिति, विविध गुणों दुर्गुणों को भी दर्शाया है, कैसे उनके गुण और दुर्गुण होते हैं। उपरोक्त प्रसंग सीता हरण के बाद का है। श्री राम लक्ष्मण सीता जी की खोज में भटक रहे हैं और कहते हैं, हे जलचर हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनयनी। ऐसे राम जी और लक्ष्मण जी खोज कर रहे हैं सीता जी का, तो सीता जी के बिना श्री राम जी व्याकुल हैं, व्याकुल हैं। और रामचंद्र जी कहते हैं, क्या कहते हैं? आसमान में बादल घोर गर्जना कर रहे हैं, पत्नी सीता के ना होने से मेरा मन डर रहा है कि बेचारी किस हालत में होगी। आकाश में बिजली ऐसे चमक रही है जैसे दुष्ट व्यक्ति की मित्रता स्थिर नहीं रहती। इस प्रसंग को हम पढ़ते हैं। आइए, चौपाई और दोहा के माध्यम से ये लिया गया है। पहला चौपाई, घन घमंड, पढ़ने का भी तरीका अपना होता है। घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा। दामिनी दमक रहि घन माही, खल कै प्रीत जथा थिर नाही। बरसहि जलद भूमि नियराए, जथा नमहि बुध विद्या पाए। बूंद अघात सहहि गिरि कैसे, खल के बचन संत सह जैसे। क्षुद्र नदी भर चलितो राई, जस थोरे धन खल इतराई। भूमि परत भाढ़ा भर पानी, जन जीवहि माया लपटानी। सिमट सिमट जल भरहि तलावा, जिम सदगुण सज्जन पहियावा। सरिता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिम जीव हरि पाई। हरित भूमि तृण संकुल, समुझ परहि नहीं पंथ। जिम पाखंड विवाद ते, लुप्त होय सदग्रंथ। सियावर रामचंद्र की जय। तो पहले चौपाई में क्या कहा है? घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा। रामचंद्र जी कहते हैं कि घन आकाश में बादल उमड़ घुमड़ रहे हैं, यहाँ वहाँ भटक रहे हैं बादल, भयंकर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया के बिना, सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। दूसरे में कहते हैं, दामिनी दमक रही घन माही, खल कै प्रीत जथा थिर नाही। दामिनी दमक रही है, बिजली आकाश में ऐसे चमक रही है जैसे खल के प्रीत जथा थिर नाही, जैसे दुष्ट व्यक्ति की मित्रता स्थिर नहीं रहती, यानी यहाँ वहाँ चमकती है बिजली और चमक कर लुप्त हो जाती है, मतलब गायब हो जाती है। आगे, बरसहि जलद भूमि नियराए, जथा नमहि बुध विद्या पाए। बरसहि जलद, बारिश ऐसे हो रही है लगता है जमीन के नज़दीक आ गए हैं, पृथ्वी के नज़दीक आकर बरस रहे हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे विद्वान व्यक्ति विद्या पाकर विनम्र हो जाता है, जथा नमहि बुध विद्या पाए। आगे की लाइन, बूंद आघात सहहि गिर कैसे, खल के बचन संत सहें जैसे। बूंदों की चोट, बूंद आघात, प्रहार हो रहा है बार बार, किस पे? पहाड़ पर, पर्वत पर। बूंद आघात सहहि गिर कैसे, जिस प्रकार पर्वत सहन कर रहा है एक एक बारिश की बूंदों को, ठीक उसी प्रकार जैसे संत पुरुष दुष्टों के कटु कड़वे वचन को सह लेते हैं, दुष्टों के खल मतलब दुष्ट के वचनों को संत जिस प्रकार सहते हैं, ठीक उसी प्रकार जैसे गिर नाम पहाड़ बूंद के चोटों को, पानी की बूंद की चोटों को सहता है। आगे की लाइन, क्षुद्र नदी भरि चलितो राई, जस थोरई धन खल इतराई। क्षुद्र नदी चल भरी भरी चलितो राई, क्षुद्र नदी छोटी छोटी नदियां ऐसे जल भरकर चली तोराई मतलब आगे बढ़ती हुई, तोड़ते हुए अपने किनारों को आगे बढ़ रही हैं। जस थोड़े, ठीक उसी प्रकार जैसे थोड़े से धन को पाकर खल व्यक्ति, दुष्ट व्यक्ति अपनी मर्यादा का त्याग कर देते हैं, अपनी मर्यादा भूल जाते हैं। भूमि परत भाढ़ावर पानी, जन जीवहि माया लपटानी। पृथ्वी पर ऐसे पानी गिर रहा है, पृथ्वी पर ऐसे पानी गिरते ही क्या हो जा रहा है, ढाबर गंदा हो जा रहा है। भूमि परत भा ढाबर पानी, जिस प्रकार भूमि पर पानी गिरते ही गंदला हो जाता है, गंदा हो जाता है, जैसे मनुष्य पैदा होती जन्मयी वही माया लिपटानी, जिस प्रकार हर मनुष्य को, प्राणी को माया लिपट गई हो, ऐसे माया अपने जीव को बांध लेती है। आगे की लाइन, सिमट सिमट जल भरहि तलावा, जिम सदगुण सज्जन पहियावा। सिमट सिमट जल भरहि तलावा मतलब वर्षा का पानी सिमट सिमट थोड़ा थोड़ा एकत्रित होकर के, इकट्ठा इकट्ठा होकर के तालाबों में भर रहा है। जैसे एक एक कर सद्गुण सज्जन व्यक्ति के पास चले आते हैं, एक एक करके सब लोग सज्जन व्यक्ति के पास चले जाते हैं।
आगे की लाइन, सरिता जल जल निधि महु जाई। सरिता नाम नदी, जल पानी, जल निधि समुद्र, महु जाई उसमें चले जाते। जिस प्रकार सरिता नाम जल, सरिता नाम नदी का पानी समुद्र में चला जाता है और इकट्ठा स्थिर हो जाता है वहां पर। होई अचल जिम जीव हरि पाई। जिस प्रकार जीव ईश्वर को प्राप्त कर अचल हो जाता है, आवागमन से मुक्त हो जाता है, चौरासी लाख योनि से भटकने से अच्छा वो मुक्त हो जाता है ईश्वर को पाकर। आगे के दोहा में क्या लिखा है? हरित भूमि तृण संकुल समुझ परहि नहीं पंथ, जिम पाखंड विवाद ते लुप्त होहि सदग्रंथ। जिस प्रकार वर्षा ऋतु में भूमि पृथ्वी पर हरे भरे घास हो हरी हो जाती हैं, घास हरी भरी होकर समुझ पर ही नहीं पंथ, रास्ता दिखना नहीं बंद हो जाता है, रास्ता पता ही नहीं चलता यहाँ से रास्ता भी था या नहीं। यह दृश्य देखकर ऐसा लगता है जिम पाखंड विवादते लुप्त होए सदग्रंथ, जैसे पाखंडी मनुष्य के मत प्रचार से, मत मतलब विचार, जो उनका मत है अपने मत से वो प्रचार करते हैं और उस प्रचार से ऐसा लगता है लुप्त हो ये सदग्रंथ, हमारा सदग्रंथ लुप्त होते जा रहा है। आगे चौपाई, दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़े जैसे बटु समुदाई। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, दादुर नाम मेंढक। कवि कहते हैं कि वर्षा काल में, गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं वर्षा काल में चारों दिशाओं में ऐसा लगता है मेढक अपनी ध्वनि से, सुहावनी ध्वनि से क्या कर रहे हैं, गाने गा रहे हैं, सुहावनी धुन निकाले। ऐसा लगता है वेद पढ़े जस बटु समुदाय, ऐसा लग रहा है कि विद्यार्थी, ब्राह्मण के विद्यार्थी मान समूह में आकर वेद का पाठ कर रहे हों। वेद कितने हैं? चार, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, चार वेद है। अनेक नव पल्लव भय विटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। नव पल्लव मतलब नए नए कोपले आ रहे हैं। जिस प्रकार साधक के मन में जस मिले विवेका, जिस प्रकार साधना करने वाले व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति का मन ज्ञान प्राप्त करने पर प्रफुल्लित खुश हो जाता है, उसी प्रकार ऐसे लग रहा है वृक्ष में नई नई कोपलें आ रही हैं।
अर्क जवास पात, अर्क जवास पात बिन भयउ, जिस प्रकार अर्क जवास पात बिन भयउ जस सुराज खल उद्यम गयउ। बरसात के दिनों में मदार एक पत्ता होता है, जो एक पौधा है जिसका पत्ता शंकर जी को चढ़ता है, और जवास वैसे ही है। तो अर्क जवास पात बिन, वर्षा के ऋतु में अर्क और जवास के पात गिर जाते हैं, बिना पत्ते का हो जाता है, पत्ते के साथ नहीं, पत्ते रहित हो जाता है। ऐसा उन्हें देखकर लगता है मानो अच्छे शासक के राज में दुष्टों का धंधा खत्म होता हो रहा हो। अर्क जवास पात बिन भयो जस सुराज खल उद्यम गयो। ऐसे लग रहा है कि अच्छे शासक के राज में दुष्ट लोग खत्म हो रहे हों। खोजत कतहु मिलहि नहीं धूरी, करे क्रोध जिम धर्म ही दूरी। जिस प्रकार वर्षा ऋतु में धूल खोजने पर भी कहीं नहीं मिलती है, जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, उसी तरह ऐसा लग रहा है कि वर्षा ने धूल को भी नष्ट कर दिया हो। शशि संपन्न सोह महि कैसे, शशि संपन्न सोह महि कैसे, उपकारी के संपत्ति जैसे। शशि जैसे अनाज युक्त, जैसे लहलाती हुई हरी भरी खेती, पृथ्वी कुछ इस प्रकार शोभायमान हो रही है जैसे उपकार करने वाले व्यक्ति शोभायमान होते हैं, उपकारी के संपत्ति जैसे। आगे की लाइन, निशितम घन खद्योक विराजा, जिन दंदवे कर मिला समाजा। निश रात के अंधकार में जिस प्रकार जुगनू चारों ओर दिखाई दे रहे हैं, इधर चमकते उधर जा रहे, इकट्ठे हो रहे हैं, उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि जैसे घमंडियों का जिन दंदभे कर मिला समाजा, जिन ऐसे लगता है कि मान लो घमंडियों का समूह ग्रुप एक साथ इकट्ठा हो गया है। कृषि निरामहि चतुर किसाना, जिम बुध तजहि मोह मदमाना। कृषि निरामहि, कृषि अपना खेत, निराना मतलब फसल के अलावा जो उसमें घास फूस लगे उसको निकाल रहे हैं। तो चतुर किसान अपनी फसल की निराई कर रहे हैं, अपनी फसल से घास फूस निकाल कर फेंक रहे हैं। इसे देखकर लगता है जैसे विद्वान लोग, जिम बुध तजह मोह मद माना, विद्वान लोग अपनी, विद्वान लोग क्या तज रहे हैं, मोह मद माना माया, तीनों को त्याग रहे हों। देखत चक्रवाक खग नाही, कलेह पाए जिम धर्म पराही। जिस प्रकार चक्रवाक, जिस प्रकार बरसात के दिनों में चक्रवाक पक्षी नहीं दिखाई दे रहे हैं, ऐसा सिमिलर सेम लग रहा है जैसे कलयुग में कलेह पाए जिम धर्म पराही, जिस प्रकार कलयुग में धर्म का पलायन हो रहा हो। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिम पाई सुराजा। विविध अनेक अनेक प्रकार के जीवों से भरी है पृथ्वी। जिम जंतु संकुल मही भ्राजा, अनेक अनेक प्रकार से पृथ्वी जीव जंतु से भरी हुई है। प्रजा बाढ़ जिम पाई सुराजा, उसी तरह यह लगता है शोभायमान हो रहा है जैसे अच्छा राजा के राज्य में प्रजा की वृद्धि होती है, प्रजा का विकास होता है, ऐसा बिल्कुल उसी तरह लग रहा है जैसे जंगल में, जैसे पृथ्वी पर अनेक जीव जंतु से भरी पड़ी है। जह तह रहे पथिक थकि नाना, जिमे इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। यहाँ वहाँ अनेक राही थक कर जिस तरह ठहर जाते हैं, स्थिर हो जाते हैं, ठीक उसी प्रकार जिम इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना, जिम इंद्रिय गण उपजे, जैसे मनुष्य को ज्ञान प्राप्त होने पर इंद्रियां शिथिल हो जाती हैं, विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। अब पांच ज्ञान इंद्रिय होती है और पांच कर्म इंद्रिय। ज्ञान इंद्रिय पांच कौन सी है? नाक, कान, आंख, त्वचा, जिह्वा। पांच ज्ञान इंद्रिय और पांच कर्म इंद्रिय आप सभी जानते हैं। आगे दोहा, कबहु प्रबल बहु मारुत जह तह मेघ बिलाही, जिम कपूत के उपजे कुल सद धर्म न साही। कभी कभी वायु तेज गति से बहती, कबहु प्रबल बहु मारुत, तेज गति से हवा बहती है और बादल चले जाते हैं, जहाँ तहाँ मेघ बिलाही, बादल चले जाते, गायब हो जाते हैं। यह दृश्य उसी प्रकार लगता है जिम कपूत के उपजे, जैसे परिवार में कुपुत्र कोई ऐसा पुत्र संतान पैदा हो जाए जिसमें हमारा क्या हो सकता है, उत्तम धर्म, श्रेष्ठ आचरण क्या हो जाता है, उसमें से नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस मह निबड़तम, कबहु क प्रकट पतंग, बिन सही उपजय ज्ञान जिम पाय कुसंग सुसंग। कबहु दिवस महु निबिड़तम, कभी कभी दिन में भी क्या हो जाता है, बादल के कारण घोर अंधेरा छा जाता है और कभी कभी सूर्य प्रकट हो जाता है। कबहु दिवस मह निबिड़तम, अंधेरा हो जाता है और कभी कभी प्रकट पतंग, पतंग मतलब सूर्य प्रकट हो जाता है। यह देखकर ऐसा लगता है, तब लगता है जैसे बुरी संगति पाकर ज्ञान नष्ट हो गया हो। बिन सही मतलब नष्ट हो जाना, उपजय प्रकट हो जाना, उत्पन्न होना, ज्ञान जिम पाय कुसंग सुसंग, ज्ञान का उत्पन्न होना और ज्ञान का नष्ट होना संगति के ऊपर है। अच्छी संगति पाकर ज्ञान उत्पन्न होता है, बुरी संगति पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है। ये श्री रामचरितमानस के किष्किंधा कांड से लिया गया है।